नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक चार्जिंग इंडिकेटर बनाने वाले हैं दोस्तों क्या होता है दोस्तों हम बैंटरी को चार्ज पर लगा देते हैं हम को ये पता नहीं होता कि बैंटरी चार्ज हो रही है या नहीं तो हम क्या करेंगे, बैंटरी के साथ एक LED कनेक्ट करेंगे, जिससे हमें यह पता चले कि जो बैंटरी है वो चार्ज हो रही है, तो इसके लिए दोस्तों कुछ कंपोनेंट्स की जिवरत होती है, जैसे एक डायोड, LED बल्ब और एक चार्जिंग पिन, तो दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले बैंटरी में हमें पॉजिटिव साइड वाली साइड हमको एक डायोड को कनेक्ट करना है, डायोड का नम्मर है 4007, तो कुछ इस तरह से हमने इसको दोस्तों कनेक्ट किया है, इसके बाद आप LED कनेक्ट करेंगे, तो दोस्तों कनेक्ट करना है, जब हम दोस्तों इसमें चार्जिंग वाली पिन कनेक्ट करेंगे, तब ही LED जलेगी, तो दोस्तों अब हम इसमें चार्जिंग वाली पिन लगाते हैं, तो दोस्तों जो पॉजिटिव वालर रहेगा, उसमें रेड कलर का वायर कनेक्ट किया जाएगा, और इस बैंटरी को चार्ज करने की तो हम इससे दोस्तों अपने मोबाइल चार्जर से भी चार्ज कर सकते हैं तो simply हमें mobile charger को light के साथ connect करना होता है और जो दूसरी side pin है उसको से mobile की तरही इस pin के साथ connect किया जाता है तो दोस्तों आप देखना जैसे ही हम इस pin को connect करेंगे तो जो हमने LED लगाया है वो जलने लगेगा और ये show करेगा कि हमारी जो battery है वो charge करना start हो चुकी है तो इस तरह से दोस्तों हम एक charging indicator बना सकते हैं अपनी battery के लिए जो हमें indicate करेगा कि हमारी battery actually में charge हो रही है तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगे आप हमें comment box में comment करके बताएं और हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को भी press करें जिससे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके कर दो दोस्तों है